Hello friends, welcome back to my channel Chhaya's kitchen. और आज हम बनाने जा रहे हैं ratlami sev के पराठे। और इसके लिए क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए आइए देखते हैं। ये रहे हमारे इंग्रेडिएंट्स। एक कटोरी गेहूं का आटा, एक कटोरी मैदा, चॉप्ड कैप्सिकम, चॉप्ड गाजर, चॉप्ड प्याज, ratlami sev, चॉप्ड की हुई हरी मिर्च, मूंगफली तेल, चाट masala, बारीक कटा हुआ चीज़, नमक स्वाद अनुसार, बारीक कटा हुआ हरा धनिया और पनीर, ग्रेटेड पनीर। चलिए अब हम पराठे के लिए आटा गूंथते हैं। इसके लिए हम लिया गेहूं का आटा, मैदा, नमक स्वाद अनुसार, तेल 1-2 चम्मच तेल। अब हम आटा गूनेंगे। देखो अब हमारा आटा गूंद चुका है और पराठे के लिए आटा थोड़ा नरम रखना चाहिए जिससे पराठे और भी सॉफ्ट बनेंगे। अब हमारा आटा तैयार हो चुका है। अब इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे। चलिए अब हम पराठे की स्टफिंग तैयार करते हैं। इसके लिए लिया हमने प्याज कटा हुआ, बारीक कटी हुई शिमला मिर्च, बारीक कटा हुआ गाजर, ratlami sev, बारीक कटी हुई चीज़, ग्रेटेड पनीर, हरा धनिया, बारीक कटी हुई हरी मिर्च, चाट masala.
और नमक थोड़ा सा ही डालना, क्योंकि इस ratlami sev में नमक आता ही है। अब इसे हम हाथ से इस मिश्रण को बराबर गूंद लेंगे। इसमें कोई पानी की आवश्यकता नहीं है। अब हमारा मिश्रण रेडी हो चुका है। इसे हम थोड़ी देर के लिए ढक के रख देंगे ताकि इस मिश्रण में गीलापन थोड़ा सा आ जाए। चलो दोस्तों देखिए, अब हमारा यह मिश्रण बिल्कुल रेडी है स्टफिंग के लिए। इसे हमने बिल्कुल कुक नहीं किया, ये बिल्कुल कच्चा है सब। चलिए अब हम बनाते हैं पराठे। इसमें हम स्टफिंग भरेंगे। इसमें हल्के हाथों से पराठे बनाएंगे। अब इसे हम butter लगा के सेकेंगे स्लो फ्लेम पर। इसे हमें गोल्डन सेकना है, थोड़ा क्रिस्पी।
इसकी खुशबू बहुत अच्छी आती है। देखिए अब हमारा paratha तैयार हो चुका है, बिल्कुल रेडी है। इसी तरह हम सभी पराठे इसी तरह बनाएंगे। हमारा दूसरा paratha भी अब रेडी हो चुका है। इसे दही और केचप के साथ सर्व कीजिए और इसके ऊपर थोड़ा सा चाट masala स्प्रिंकल कीजिए। इससे इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। अब हम चलिए अब हमारा paratha बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। एंजॉय ratlami sev paratha. दोस्तों यह है हमारी आज की रेसिपी ratlami sev के पराठे। तो दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और अगर आप चाहें तो इस कुछ कमेंट्स भी लिख सकते हो। और इसी तरह हम आपसे मिलते रहेंगे नई नई डिशेस के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, thank you.